जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों, आपने टाइटल बिल्कुल ही सही सुना है। जो हमने पहले बताया था कि टीडीएस में जो बदलाव आए हैं गेमिंग में, वो दोस्तों पहले था कि 1 जुलाई से आपको वो बदलाव देखने को मिलते, लेकिन अब भी सबसे ताज़ा सबसे बड़ी खबर है फैंटेसी प्लेयर के लिए। और देखो वीडियो को बारीकी से देखना, और अगर आप वीडियो को देखने के बाद सोच रहे हो कि आपको फैंटेसी खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए, सारा डिसीजन आपके हाथ में होगा। आपको खेलना चाहिए तो क्यों खेलना चाहिए, नहीं खेलना चाहिए तो क्यों नहीं खेलना चाहिए, सब कुछ मैं क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे मैं आपको बिल्कुल भी अंधकार में नहीं रखने की कोशिश करूंगा। खुद की कमीशन के लिए मैं आपको अंधकार में नहीं डाल सकता हूँ। मेरे लिए प्रायर आप हो, उसके बाद मेरे लिए पैसा आता है। तो मैं यहाँ पे आपके एक एक डाउट को क्लियर करेंगे। पहले क्या हम लोग सुने थे, खबर थी और कंफर्मेशन थी कि 1 जुलाई के बाद क्या होने वाली है। जो भी आप फैंटेसी से विनिंग करोगे उसका नेट प्रॉफिट जो भी होगा उसमें से 30% आपको टीडीएस देना होगा गवर्नमेंट को। बहुत सारे भाई टीडीएस और tax दोनों को एक दूसरे से कोरिलेट कर देते हैं, दोनों कोरिलेट आपको नहीं करना है, उसको लेके भी मैं आपको आगे क्लियर करता हूं। पहले जो अपडेट्स आया है उसको हम जान लेते हैं। जो कि फैंटेसी जो खेलते हैं, अगर आप दो तरीका से देखोगे, अगर आपको, अ, एक सेफ जोन में रह के चलना है, जो अगर आप सोचते हो कि नहीं मैं tax दूंगा अपने पैसा का, तब आपके लिए ये अपडेट सही है। अगर आप ये सोचते हो कि मुझे tax नहीं पे करना है, जैसे पहले था वैसे ही सब कुछ रहता तो आपके लिए अच्छा होता, तो वैसा आज के बाद मीन्स 1 april के बाद आप फैंटेसी ना खेलो तो आपके लिए सही होगा। जो अपडेट्स है उसमें ब-, इंडिकेट किया गया है, साफ तौर पे लिखा गया prior to March 31 2023 TDS was applicable to winning amount made on online games if they exceeds RS 10,000। मतलब 31 मार्च 2023 से पहले जो नियम था कि आप 10,000 से ऊपर जब विनिंग करोगे तब आपको 30% का tax यहाँ पर टीडीएस काटा जाता था, tax नहीं टीडीएस काटा जाता था। Budget 2023 remove this threshold, budget 2023 जो है उसमें इस चीज को हटा दिया गया है। तो राजा भाई हंसने लगू, हम लोग को टीडीएस नहीं कटेगा। भाई रोने की बारी है आपकी, क्यों रोने की बारी है, इससे आगे पढ़िए। अब Now TDS will be deducted from all winnings from online gaming games beginning April 1 2023 minus entry fees। भाई साफ साफ तौर पे दिया हुआ है कि 1 april 2023 से आप जो भी विन करोगे ऑनलाइन गेमिंग से, चाहे वो बेटिंग हो, चाहे वो दोस्तों फैंटेसी के नाम पे आप जिस भी ऐप पे खेल रहे हो, वहां से आपका माइनस एंट्री फीस, ध्यान रखिएगा इस चीजों के ऊपर, जो भी आपका नेट प्रॉफिट होगा उसका 30% आपको टीडीएस देने पड़ेंगे। Online game winnings are subject to TDS rate of 30%। अब देखिए मैं आपको एज एक एग्जांपल लेके समझाता हूं। आप 1 april के बाद मीन्स 1 april से अगर आप कोई कंटेस्ट खेलते हो, जैसे एग्जांपल के तौर पे 77 रुपीज वाला आप कंटेस्ट खेले, जो कि नॉर्मली बहुत सारे ऐप पे dream11 तो है, वहाँ भी बहुत ज़्यादा पैसा ले रहा है, वहाँ तो पहले से ही परेशान हूँ, 77 ले रहा है, 71 रुपीज़ या फिर 70 रुपीज़ के आसपास दूसरा एप्लीकेशन लेता है। कितना देता है आपको 3 मेंबर में 200 रुपीज़। ध्यान रखिएगा इस बात को।
अब यहाँ पे आपको पहले प्रॉफिट मिलता था एक सौ सत्तर सत्तर मान लेते हैं, वन हंड्रेड थर्टी रुपीज़ के आसपास आपको प्रॉफिट मिलता था। अब गवर्नमेंट बोलती है मैं आपको ये पूरा पैसा पॉकेट में नहीं लेने दूंगा, आपका जैसे ही विनिंग होगा मेरे दोस्त, जैसे पहले दस हज़ार से ऊपर होता था तो पहले टीडीएस करती थी, फिर आपके वैलेट में पैसा आता था। लेकिन अब गवर्नमेंट कह रही है मुझे एक सौ तीस रुपया का तीस परसेंट टीडीएस दो, अब आपको पे करने होंगे। अब आप उस पैसा को बचा के नहीं रख सकते हो। अब यहाँ पे एक सौ तीस का तीस रुपया, अब हम मान के चलते हैं कि एक सौ तीस रुपया का जो तीस रुपया है वो ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेट फिगर हम मान के चलते हैं चालीस रुपीज़ के आसपास होंगी। अब इसमें एक दो रुपीज़ ऊपर नीचे हो उसकी कोई जिम्मेदारी हमारी नहीं है, ठीक ना। अब ये चालीस रुपीज़ आपको गवर्नमेंट को टीडीएस देने होंगे। राजा भाई इसका मतलब मुझे जो है वो सत्तर चालीस एक सौ दस रुपया लगा के फिर दो सौ रुपया मिलेगा, मीन्स नब्बे रुपया का ही प्रॉफिट होगा सत्तर रुपया में क्या? जी नहीं मेरे भाई, आपका जो ये टीडीएस कटा, कितने रुपीज़ टीडीएस कटा? चालीस रुपीज़। ये जब आप ईयर के लास्ट में टैक्स पे करोगे तो आप मान लो कि यहाँ पे जो चालीस रुपीज़ आपकी है वो आपके पेन से जो, जो भी पेन, पेन आपका जिस भी Fantasy ऐप में लिंक रहेगा उस पर आपका टीडीएस ऐड होते चला जाएगा। जब आप टैक्स पे करोगे वहाँ पे कंसेशन हो जाएगा। एक और एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाता हूँ क्लियर कट में, कोई भी दिक्कत ही नहीं होगी। अब आपने मान लो साल भर में जितने भी कंटेस्ट खेले उससे आपको टीडीएस बन गए तीन लाख रुपीज़, ठीक है। अब टीडीएस बन गए तीन लाख रुपीज। अब आपको नेट प्रॉफिट जो भी होंगे उसका टीडीएस करता है, ध्यान रखिएगा क्योंकि यहाँ पे दे दिया हुआ है माइनस एंट्री फीस का। अब साल के अंत में आपको जो है पांच लाख रुपीज टैक्स पे करने होंगे। अब मैं मानता हूं उतना आपके प्रॉफिट क्या होगा, अच्छी बात है, भगवान करे पांच नहीं आप पचास लाख टैक्स भरो। तो अब दोस्तों वहां पे जो आपको टैक्स पे करने होंगे वो दो लाख रुपीज आपको सिर्फ टैक्स पे करने होंगे। मीन्स तीन लाख तो आपका जो टीडीएस था वो कट गया और आपको लेफ्ट जो बटे बचेंगे दो लाख रुपए वो टैक्स पे करने होंगे। एक और एग्जांपल देता हूं, आपका टीडीएस बन गया तीन लाख रुपया सेम तौर पे, ठीक है, और आपको टैक्स पे करने हैं दो लाख रुपया। तो आपको क्या होगा यहाँ पे एक लाख रुपए जो है वो आपको कंसेशन होके यहाँ से तीन लाख में से दो लाख कट जाएगा टैक्स टीडीएस जो बना है, और एक लाख आपको रिफंडेबल हो जाएगा। अब राजा भाई अगर मैं टैक्स जैसे नहीं भरता हूँ, मैं बैठा रहता हूँ घर में, मैं टैक्स भरने नहीं जाता हूँ, तो क्या वो जो टीडीएस मेरे पेन पे बनेंगे वो नेक्स्ट ईयर हट जाएंगे, डैमेज हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे क्या? जी हाँ दोस्तों, टीडीएस कभी नेक्स्ट ईयर में आप कह सकते हो कि इस साल का जो आपका टीडीएस है वो अगर आपने साल के एंड में टैक्स नहीं भरा, मीन्स मार्च थर्टी फर्स्ट से पहले, तो ऐसा नहीं कि आपका अगले साल में वो टीडीएस काउंट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। और यहाँ पे अगर आप टीडीएस भरते हो, टैक्स भरना चाहते हो, जो कि भरना चाहिए एज एन इंडियन हम लोगों को सबको टैक्स भरना चाहिए, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर जैसे आप जी रहे हैं वैसे ही जीना है आपको, तो आपको इससे तगड़ी झटका कोई और नहीं दे सकता है। डिसीजन आपके हाथ में है।
आपको Fantasy खेलना चाहिए नहीं खेलना चाहिए ये आपको सोचना है। जैसे कि मैं एक टैक्स पेयर हूँ, मैं आप बिलीव नहीं करोगे, मैं इस साल तकरीबन चौदह लाख के आसपास का tax भरा हूँ, उससे पहले तेरह, उससे पहले उन्नीस, ऐसे करके मेरा पर ईयर जो है अप्रोक्सीमेट पंद्रह लाख के आसपास का मैं tax पे करता हूँ। तो मुझे दोस्तों इससे कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अब एग्जाम्पल के तौर पर मान के चलो मेरे ही एक फ्रेंड है, कोई भी, मैं बहुत सारे फ्रेंड हैं जिसमें से कोई भी tax नहीं भरता है और कुछ एक आध को छोड़ दोगे तो, तो उनके लिए दिक्कतें हो जाएंगी। अब मान लो कि आपने सत्रह रुपीज़ में चौवालीस रुपीज़ कमाया, ऐसे करके आपने साल में दो हज़ार रुपीज़ लगाया, ठीक है, और आपका मान लो कि एक हज़ार रुपीज़ TDS बन गया। अब वैसा I T R file करूंगा, उसके लिए एक हज़ार रुपीज़ अलग से लगेगा, उसके बाद आप tax refund करवाओगे तो उसमें भी आपको हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपीज़ जिससे के थ्रू करवाओगे वो भी ले लेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि ओवरऑल अगर आप लो इन्वेस्टर हो तो आपके लिए ये बहुत ही झटके वाली न्यूज़ है। ओवरऑल मैं लास्ट में आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि अब आपको Fantasy खेलना चाहिए या फिर नहीं खेलना चाहिए। तो पहली चीज़ मेरे अकॉर्डिंग, अगर आप एक लो इन्वेस्टर हो, अगर आप ये सोचते हो कि मैं साल के एंड में TDS नहीं पे करूंगा, tax पे नहीं करूंगा, अगर आपको मतलब आज ना कल आपके लिए फिर दिक्कतें खड़ी हो जाएंगी, क्योंकि मैंने आपको पहले भी एक वीडियो दिया हुआ था जहां पे मैंने कहा था कि tax से मत भागो, tax आप पे करो, बेहतर से ये आप हायर कर सकते हो जो आपको थोड़े बहुत tax में रिबेट दिलवा सकते हैं, चाहे वो ATC के अंदर हो, बहुत सारे आपको ऐसे फैसिलिटीज वो दिलवा देंगे जहाँ पे tax आपके थोड़े बहुत रिबेट हो जाएंगे, लेकिन आपको कतई tax चोरी नहीं करना चाहिए, फंस जाओगे, जिंदगी यहाँ पे आपकी डैमेज हो जाएंगी। दूसरी बात, अगर आप tax पे करते हो तो भाई साहब आपके लिए यहाँ पे घबराने की जरूरत कतई नहीं है। ये बिल्कुल सिंपल सी फार्मूला है, TDS काटेंगे, साल के एंड में आपको रिफंड कर देंगे, जो tax बनेगा वो TDS में से आप कटा लोगे, बाकी का आपका रिफंड हो जाएंगे। तो जो tax पे करते पे करते हो उनके लिए ये सिंपल सी बातें हैं, उनको घबराने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। तो ये एक लेटेस्ट न्यूज़ था, मैंने सोचा कि आप लोग को बता दूं। लेकिन पता है गवर्नमेंट का ऊपर आपको गुस्सा कब आएगी? मैं तो बता दिया ये गवर्नमेंट के पक्ष में आके मैंने सब बता दी, tax पे कर दो, ये कर दो, वो कर दो, अच्छी बात है, यहाँ से आपको गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन मुझे भी एक चीज़ सोच के बहुत बुरा लग रहा है और आपको भी बुरा लगेगा, अब क्या गवर्नमेंट ने कर दी भाई साहब। आप अगर सत्रह में चौवालीस जीतोगे, ठीक है, तो नेट प्रॉफिट जो भी आपका होगा सत्तर सत्ताईस रुपये जो भी होता है आपका नेट प्रॉफिट, वहाँ पे गवर्नमेंट कहेगी आपको कि थर्टी परसेंट का आप जो है वो TDS आप मुझे ट्वेंटी सेवन रुपीज़ में से दे दो। लेकिन सत्रह रुपीज़ अगर आप हार गए, गवर्नमेंट कहता है मुझे आपके लॉस से कोई मतलब नहीं है, हारे आप खुद का पैसा हारे, आप हारिएगा, उसको मुझे ऐसा नहीं कि इसमें से सत्रह रुपीज़ आप घटा लोगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो हारे वो आप हार गए, गवर्नमेंट को उससे कोई मतलब नहीं है। तो मुझे लगता है ये चीज़ पे गवर्नमेंट को थोड़ा सोचना चाहिए। अगर मान लो आपने साल में तीन लाख रुपीज़ टोटल इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है, और आप प्रॉफिट या फिर आप ये समझो कि दो लाख रुपीस लॉस मतलब टोटल कमाए तीन लाख लगाने के बाद, तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, आप देख रहे हो कि आपको एक लाख रुपीस का नुकसान हुआ हुआ ना। लेकिन गवर्नमेंट कहती है कि मुझे कोई मतलब नहीं चल रहा है, मुझे कोई फर्क नहीं चल रहा है कि आपको नुकसान हुआ कि नहीं हुआ, मुझे मैं तो तीस दो लाख का तीस परसेंट आपका TDS काटूंगा।
ये चीज़ थोड़ा सा एक दिक्कतें वाली है। बाकी मैं इस चीज़ में और लगा हूँ, जैसे जैसे मेरे पास अपडेट्स वगैरह आते रहेंगे मैं आपको अपडेट्स करता रहूँगा। बाकी अभी घबराने की कोई बात नहीं है, चार दिन का टाइम है, कोई ना कोई मेरे पास अगर इससे बचाव में कुछ मेरे पास निकलता है तो मैं आप लोग के बीच में लाने की कोशिश करूंगा। अब आपको यहाँ पर डिसाइड करना है कि आपको फैंटेसी खेलना है कि नहीं खेलना है। आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे जरूर बताइएगा ये जो अपडेट आया है वो आपके लिए अच्छा है कि बुरा है। अब आप फैंटेसी खेलोगे या नहीं खेलोगे मुझे कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा।